News eighteen India.
खबर इस वक्त jharkhand से मिल रही है, जहां hemant soren के मामले में एक और बड़ा पर्दाफाश हो चुका है। दिल्ली में hemant soren के घर से मिली bmw car का कनेक्शन कांग्रेस नेता dheeraj sahu से जुड़ता हुआ दिख रहा है इस वक्त, जिसके लिए ईडी ने दो जगहों पर सर्च ऑपरेशन चलाया। हरियाणा के मानेसर और कोलकाता में सर्च ऑपरेशन चलाया गया है। ये इस वक्त की सबसे बड़ी खबर, यानी ये जो कार आपको दिख रही है, जिस दिन ईडी की टीम को ये कार मिली थी और उसी दिन पैंतीस लाख कैश की भी बरामदगी। अब ये कांग्रेस नेता से कनेक्शन जुड़ना शुरू हो चुका है। कहा यह जा रहा है कि कांग्रेस पार्टी के एक नेता हैं धीरज, उनका नाम इस पूरे मामले में आ गया है और कई जगहों पे यानी हरियाणा के मानेसर और कोलकाता में ईडी का सर्च ऑपरेशन इस सिलसिले में जारी है। यानी कुछ और खुलासा होने की इस पूरे मामले में उम्मीद की जा रही है, क्योंकि कुछ और भी ऐसे डॉक्यूमेंट्स, कुछ और भी ऐसे इंफॉर्मेशन ईडी की टीम को मिल चुके हैं जिसके आधार पर कुछ और लोगों तक ये तार पहुंच सकता है। ये ऐसा मामला है जिसके जरिए सीधे सीधे jharkhand की सरकार पर असर हुआ और वहां रातों रात सरकार बदल गई, यानी hemant soren की गिरफ्तारी और उसके बाद चंपई सोरेन का शपथ लेना, ये सब कुछ हो गया। लेकिन इस वक्त जो खबर है वो ये कि ये जो bmw car मिली थी ईडी की टीम को, उस ईडी की टीम ने जो जांच प्रक्रिया आगे बढ़ाई है तो एक कांग्रेस पार्टी के लीडर का नाम सामने आ गया है। hemant soren के घर से बीएमडब्ल्यू मिलने पर बीजेपी का बड़ा हमला, कहा भ्रष्टाचारियों को जेल जाना ही होगा और कार से कनेक्शन बताना ही होगा।
कुछ माह पहले आपको याद होगा, dheeraj sahu, ये कांग्रेस के राज्यसभा के सांसद, तीन सौ बावन करोड़ रुपया, ये वो तस्वीर है, अलमारियों की अलमारियां भरी हुई थी नगद। IT ने तीन सौ बावन करोड़ रुपया जब्त किया था। तीन सौ बावन करोड़ रुपया जब्त होता है और इंडी अलायंस, जिसमें कांग्रेस पार्टी प्रमुख है, भ्रष्टाचार की जननी कहें, क्राइम मास्टर गोगो कहें, सबसे बड़ा वसूली सेंटर कहें, ये नहीं पता है, लेकिन ना मल्लिकार्जुन खड़गे जी एक शब्द बोले थे, ना सोनिया गांधी जी एक शब्द बोली थी, ना राहुल गांधी जी एक शब्द बोले थे।
तो गौरव भाटिया को आप सुन रहे थे जिन्होंने कांग्रेस पर हमला बोला। दरअसल hemant soren के घर जब ईडी की टीम पहुंचती है उस वक्त bmw car मिली थी। अब उस bmw car का कनेक्शन सामने आया है। कांग्रेस के dheeraj sahu थे जो लगातार ईडी की तरफ से, ईडी उन पर पहले भी रेड की है, काफी सारी रकम मिली है जिसमें आपको याद होगा कि मशीनें कम पड़ गई थी। अब तीन तस्वीरें आपके सामने, hemant soren की bmw car जिसका कनेक्शन dheeraj sahu से सामने आता है और इसको लेकर के बीजेपी अब न सिर्फ यहाँ पर जेएमएम पर हमला बोल रही है बल्कि कांग्रेस पर भी हमला बोल रही है और hemant soren पर भी शिकंजा कसा हुआ है क्योंकि अब वो पुलिस रिमांड पर है। इससे पहले जब उनसे कई घंटों तक पूछताछ हुई है वो जवाब नहीं दे रहे हैं। एक ही सवाल को बार बार अलग अलग तरीकों से जब ईडी के अधिकारी उनसे पूछ रहे थे तो वो जवाब नहीं दे पा रहे हैं। तो तीन तस्वीरें आपके सामने हैं किस तरीके से हेम hemant soren जो है वो जेल जाते हैं, उसके बाद चंपई सोरेन की ताजपोशी होती है। हालांकि सरकार बचाने में तो वो कामयाब रहते हैं लेकिन उनके बुरे दिन शुरू हो चुके हैं, ये कहना गलत नहीं होगा क्योंकि एक के बाद एक अब घोटाले सामने आ रहे हैं। किस तरीके से उन्होंने नौकरियां देने में धांधली की है ये भी खुलासा हुआ है। लेकिन जो तस्वीर इस वक्त आप देख रहे हैं इसमें dheeraj sahu से कनेक्शन सामने आता है। कांग्रेस के सांसद dheeraj sahu कुछ दिनों पहले जब उनके घर से पैसा मिला था, कुछ संपत्ति मिली थी और उसमें हमने देखा था कि अलग अलग पैकेट्स मंगवाए गए थे ताकि पैसे गिने जा सके और कई दिन तक ये पैसों की बरामदगी होती रही, पैसे गिने जाते रहे और ये तस्वीरें सबने देखी थी। अब एक बार फिर से ईडी का शिकंजा उन पर पूरी तरीके से कस चुका है। और तीसरी तस्वीर आप देखिए hemant soren, तो यानी कि एक तरीके से जब गठबंधन की सरकार jharkhand में और hemant soren लगातार ईडी के समन्स को नजरअंदाज कर रहे थे, हमने देखा कि वो एक भी समन में नहीं पहुंचते हैं। उसके बाद वो किस तरीके से तीस घंटे रोड का सफर तय करके jharkhand पहुंचते हैं और फिर पूरा राजनीतिक घटनाक्रम हम देखते हैं jharkhand में, सरकार बचाते या नहीं बचाते वो सब चलता है। आखिरकार उनकी सरकार बहुमत भी साबित कर देती है। लेकिन अब जो कनेक्शन है यानी कि ईडी का शिकंजा जो उन पर फंसा हुआ है, जेल से निकलना तो उनके लिए आसान नहीं होगा। लेकिन सोरेन की जो bmw car मिली थी, hemant soren के घर पर ये bmw car पर बड़ा पर्दाफाश हुआ है। जब्त bmw car का कांग्रेस के dheeraj sahu से कनेक्शन है। दिल्ली में hemant soren के घर पर ये बेनामी कार मिली थी और इसका सीधा कनेक्शन dheeraj sahu से सामने आ रहा है। dheeraj sahu कुछ दिन पहले मीडिया से मुखातिब होते हैं, वो अपनी बात रखते हैं, वो कहते हैं कि जो आ, मेरे पास संपत्ति है, गलत पैसा नहीं है, मैं एक एक पैसे का हिसाब दूंगा क्योंकि मेरे कई सारे बिजनेसेस हैं उसमें पैसा लगा हुआ है, ऐसे में मैं एक एक पैसे पाई पाई का हिसाब दूंगा। लेकिन अभी भी उन पर शिकंजा कसा हुआ है।